नमस्कार, आप देख रहे हैं First Bihar Jharkhand और मैं आपके साथ वंदना। लालू प्रसाद यादव की बेटी रोहिणी आचार्य की मुश्किलें बढ़ सकती हैं। रोहिणी सारण लोकसभा सीट से चुनाव लड़ रही हैं, चुनावी मैदान में उतरी हैं। ऐसे में अब उनकी मुश्किलें इसलिए बढ़ गई हैं क्योंकि उनके खिलाफ चुनाव आयोग में शिकायत दर्ज कराई गई है। आपको बता दें कि पटना हाई कोर्ट के वकील एस डी संजय, जो कि राजीव प्रताप रूढ़ी के वकील हैं, उन्होंने चुनाव आयोग में रोहिणी के खिलाफ शिकायत दर्ज कराई है और बताया है कि रोहिणी आचार्य ने जो जानकारी नामांकन के वक्त दिया है, एफिडेविट में रोहिणी आचार्य ने जो कुछ भी जानकारी दी है वो आधी अधूरी है। आपको बता दें कि वकील का कहना है कि रोहिणी ने सबसे पहले तो बैंक स्टेटस के बारे में जानकारी पूरी नहीं दी है। सिंगापुर में रोहिणी आचार्य रहती हैं, लेकिन वहां के बैंक स्टेटस के बारे में जानकारी रोहिणी ने नहीं दिया है। दूसरी जो आधी अधूरी जानकारी है वो रोहिणी के पता को लेकर है। जी हाँ, आपको बता दें कि इसके पहले भी राजीव प्रताप रूढ़ी भी जनता के सामने आकर बता चुके हैं। एफिडेविट पढ़ते हुए उन्होंने बताया था कि रोहिणी ने गलत पता बताया है। रोहिणी कह रही हैं कि वो सारण की रहने वाली हैं, लेकिन एफिडेविट में वो जो है उन्होंने बताया है कि दीघा में उनका पता है। लेकिन अब जो जानकारी आई है वो ये है कि रोहिणी को ये भी बताना था कि वो सिंगापुर में भी रहती हैं, लेकिन वहाँ की कोई भी जानकारी रोहिणी आचार्य ने नामांकन के वक्त नहीं दिया। उसके बाद रोहिणी के खिलाफ जो शिकायत दर्ज की गई है उसमें ये भी बताया गया है कि रोहिणी ने ये भी नहीं बताया है कि वो भारतीय हैं या फिर नहीं हैं। आपको बता दें कि रोहिणी आचार्य के द्वारा की गई इन गलतियों का खामियाजा उन्हें भुगतना पड़ सकता है। रोहिणी नामांकन दर्ज करा चुके हैं, लगातार सारण में जाकर चुनाव प्रचार प्रसार भी रोहिणी आचार्य कर रही हैं। उनके साथ साथ उनके पिता लालू प्रसाद यादव भी जाते हैं, वहां लोगों से जनसंपर्क करते हैं और इतना ही नहीं बल्कि तेजस्वी यादव भी वहां जनसभा को संबोधित करते हैं और लोगों से अपील करते हैं कि इस बार चुनाव के बाद जो सांसद वहां बने वो उनकी बहन बने, एक बार उनकी बहन को मौका दिया जाए और उसके बाद सारण में जो कुछ भी बदलाव आएगा वो वहां के लोग देखेंगे। लेकिन अब इन सब पर पानी फिर सकता है क्योंकि रोहिणी के खिलाफ चुनाव आयोग में शिकायत दर्ज करा दी गई है और अब ऐसा हो सकता है कि चुनाव आयोग जो है वो इस पर एक्शन ले, जांच पड़ताल करे और अगर रोहिणी ने सच में गलत जानकारी दी है, कुछ भी छिपाने की कोशिश की है, तो लालू की बेटी रोहिणी आचार्य की मुश्किलें बढ़ जाएंगी और उनका जो टिकट कटा है वो चुनाव आयोग भी काट देगा। मतलब ये है कि वो वहां सारण लोकसभा सीट से चुनाव नहीं लड़ पाएंगी। रोहिणी आचार्य ने जो भी जानकारी दी है उसको लेकर इस शिकायत दर्ज कराने वाले जो वकील हैं वो पटना हाई कोर्ट के वकील हैं, नाम इनका एस डी संजय है और ये राजीव प्रताप रूढ़ी के वकील भी बताए जा रहे हैं। और जो खबरें हैं वो काफ़ी अब सुर्खियां बटोर रही हैं, क्योंकि अब देखना होगा कि आगे चुनाव आयोग उस पर क्या कुछ एक्शन लेता है और क्या सच में रोहिणी आचार्य ने जो नॉमिनेशन फाइल किया है वो रद्द कर दिया जाता है और रोहिणी को सारण लोकसभा सीट से चुनाव लड़ने से रोक दिया जाता है। जो भी खबरें आएंगी आप तक उसे जरूर पहुंचाएंगे। आप देखते रहिए First Bihar Jharkhand. धन्यवाद।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है, आपके अपने सपनों का आशियाना।
ये लो मुंह मीठा करो, आज मैंने अपना जॉब छोड़ दिया, अब हम पूर्णिया वापस जाएंगे।
जॉब छोड़ दिया है मतलब? ये घर कैसे चलेगा, हम करेंगे क्या और माँ बाबूजी क्या बोलेंगे?
इसलिए मैं एक और मिठाई का डब्बा लाया, अपने business के लिए लोन अप्रूव हो गया।
अरे लोन अप्रूव हो गया वो तो ठीक है, लेकिन पूर्णिया में हम रहेंगे कहाँ? अपना घर भी तो नहीं है वहाँ।
इसलिए तो एक और मिठाई का डब्बा अलग से लाया हूं। हमने पूर्णिया में घर ले लिया है, पूर्णिया के ई होम्स पैनोरमा में।
पूर्णिया में पैनोरमा ग्रुप लेकर आए हैं ई होम्स पैनोरमा, बड़ा घर, आलीशान जिंदगी और अत्याधुनिक सुविधाओं के संग।
अरे अरे अब क्यों मुंह मीठा करवा रही हो?
क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे हैं।
घर वापसी की खुशी पूर्णिया में ई होम्स पैनोरमा के संग। E Homes Panorama, luxurious lifestyle redefined.